स्वागत है आपका आज के करंट अफेयर डिस्कशन में। पहला आर्टिकल, यहाँ पे पॉलिटिक्स ज़्यादा दी गई है, डिस्कस नहीं करेंगे। गवर्नर से संबंधित है। गवर्नर ने अभी वेस्ट बंगाल में पूजा कर रहे थे, वेस्ट बंगाल के जो गवर्नर है वो एक मंदिर में, तो इससे संबंधित इलेक्शन कमीशन में कंप्लेन दर्ज की गई है कि ये है वो उल्लंघन कर रहे थे मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट का, तो इसके बारे में नहीं देखेंगे। यहाँ पर भी पॉलिटिक्स है, इसे भी नहीं देखेंगे। चलते हमारे पहले आर्टिकल की ओर। पहला जो आर्टिकल है वो कुचिपुड़ी नृत्य से संबंधित है। न्यूज़ में क्यों है कि ये जो आर्टिस्ट है वो अस्तित्व के लिए संघर्ष कर रहे हैं, इसलिए न्यूज़ में। नृत्य के बारे में बात करें तो ये भारतीय जो शास्त्रीय संगीत है ना, शास्त्रीय शैली के जो नृत्य उसका पार्ट है। तो भारतीय शास्त्रीय शैली का पार्ट है। कौन सा नृत्य? कुचिपुड़ी। नाम कहाँ से लिया गया है? नाम लिया गया आंध्र प्रदेश में गांव है कुचिपुड़ी, उसके नाम पर इसका नाम कुचिपुड़ी लिया गया है। तो नाम आपको पता होना चाहिए किससे संबंधित है, कहाँ पर ये प्रसिद्ध है, आंध्र प्रदेश में ये नृत्य प्रसिद्ध है। विशेषता क्या है, फीचर क्या है, इसमें क्या होता है, ये जो पैर है इसके नीचे कांसे की जो प्लेट होती है उसे रखा जाता है, उसके ऊपर पैरों से डांस किया जाता है। इसमें पैरों से डांस किया जाता है, मूविंग फास्ट की जाती है, मतलब तेज तेज पैरों को चलाना होता है। हाथों और आंखों से एक्सप्रेशन किया जाता है, आंखें इस प्रकार से एक्सप्रेशन करती है, हाथों से एक्सप्रेशन किए जाते हैं। इसमें मैन यानी आदमी और महिला यानी औरत दोनों का प्रेजेंस होता है। मेनली मतलब तांडव जो नृत्य होता है, इसी में तांडव होता है जिसमें मस्कुलिनिटी दिखाई जाती है, ठीक है, ये मस्कुलिन दिखाई जाती है। ये तांडव नृत्य जो कि आदमी को रिप्रेजेंट करता है और लस्य जो महिला को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। इसमें दोनों होता है, महिलाओं के लिए भी होता है और आदमियों के लिए भी होता है। और फिर हमने देख लिया है हाथों को पैरों को डांस किया जाता है, आंखों के एक्सप्रेशन दिए जाते हैं, पैरों में घुंघरू बांधे जाते हैं, फिर इसमें मेकअप पे ज़्यादा फोकस किया जाता है, आभूषणों पे ज़्यादा फोकस किया जाता है। तो ये सारी चीज़ें इसमें की जाती है। फिर इसमें एक वर्ड होता है ट्रांगम। ट्रांगम क्या होता है? पैरों के नीचे प्लेट रख के उस पर डांस किया जाता है, पीतल की प्लेट रख के उस पर डांस किया जाता है, इसे ट्रांगम कहा जाता है। इसमें एक पारंपरिक नृत्य है और एक सिंगल नृत्य है। ये जो पारंपरिक नृत्य है ना, जो कि संगीत के साथ में, म्यूजिक के साथ में किया जाता है। एक नृत्य है जो कि म्यूजिक के साथ में किया जाता है, जो कि ट्रेडिशनल नृत्य है, पारंपरिक नृत्य है। दूसरा होता है एकल यानी सिंगल नृत्य। सिंगल जो डांस होता है वो म्यूजिक के बिना भी किया जा सकता है। ये एक वैष्णव कवि थे जिनका नाम था सिद्धार्थ योगी। इन्होंने अपनी एक यक्षगान नामक कुछ लिखा था, काव्य वगैरह, उसमें इसका वर्णन किया है। और यक्षगान है वो कर्नाटक में काफ़ी फेमस नृत्य है, कर्नाटक का फेमस नृत्य जिसका नाम है यक्षगान। किसने लिखा था इसे? इसे लिखा था सिद्धेंद्र योगी ने। अब ये सिद्धेंद्र योगी द्वारा इसे लिखा गया था, इसमें भी वर्णन किया गया। किसका वर्णन किया गया? इसमें कुचिपुड़ी का वर्णन किया गया। तो इसके बारे में थोड़ा बहुत आपको आइडिया होना चाहिए सिद्धेंद्र योगी के बारे में। इस प्रकार से प्लेटों के ऊपर डांस किया जाता है, तो इसके बारे में थोड़ा पता होना चाहिए। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो डॉक्सिंग के बारे में। डॉक्सिंग के बारे में ऑलरेडी हम देख चुके हैं, इसके बारे में कल ही डिस्कस किया था। डॉक्सिंग क्या होता है? एक वर्ड होता है जिसमें आपके बिना परमिशन के आपके जो भी डॉक्यूमेंट होते हैं, जो भी आपके डेटा होते हैं, उनको चोरी किया जाता है, यानी डेटा को लीक किया जाता है। ये वर्ड है डॉक्सिंग। तो डॉक्सिंग वर्ड के बारे में आपको पता होना चाहिए कि डॉक्सिंग वर्ड किससे संबंधित है।
डॉक्सिंग के बारे में आपने पता चल गया होगा कि इलीगली बिना आपकी परमिशन के आपके डेटा को चोरी करना डॉक्सिंग होता है। उसके बाद में मिंट का एक आर्टिकल है वूफिंग कफ के बारे में, इसको देख लेते हैं। तो चाइना में अभी इसके काफ़ी सारे नंबर देखने को मिले, इसे काली खांसी भी कहा जाता है। तो इसके बारे में बात करिए, इसकी न्यूज़ में क्यों है, चाइना में इसके मामले बढ़ रहे हैं इसलिए न्यूज़ में। इसमें क्या होता है, इसमें संक्रामक श्वसन यानी कि आप जो श्वसन लेते हो, ब्रीथ करते हो, सांस लेते हो, उसमें प्रॉब्लम आने लगती है, उसमें संक्रमण देखने को मिलता है। वायरस कौन सा रिस्पॉन्सिबल है इसमें? इसमें जो ये बैक्टीरिया है इसका नाम आपको पता होना चाहिए, ब्रोटोडेला प्रूट्रिटिस, ये बैक्टीरिया, इसका प्रोनाउंसिएशन थोड़ा गलत हो सकता है बट इसका नाम आपको पता होना चाहिए, ब्रोटोडेला प्रूट्रिटिस बैक्टीरिया इसका नाम है। ये रेस्पॉन्सिबल है किसके लिए? काली खांसी के लिए या वूफिंग कफ के लिए रेस्पॉन्सिबल है। इसमें क्या होता है, नाक में जो छोटे छोटे बाल होते हैं, बालों में ये चिपक जाता है, बैक्टीरिया है ये बालों में चिपक जाता है और आपकी पूरी जो श्वसन क्रिया है उसे प्रभावित कर सकता है। तो इस प्रकार से पूरे श्वसन को प्रभावित करता है और ये ओनली मानव ह्यूमन में ही पाया जाता है, ओनली मानव में, ऐसे एनिमल मानव दोनों में नहीं, जेनेटिक डिजीज नहीं है, ये ओनली मानव में ही पाया जाता है, इस बात का आपको पता होना चाहिए। फिर कैसे फैलता है? फैलता है हवा के माध्यम से, एयर टू एयर में फैलता है। ह्यूमन बीइंग अगर छींक लेता है, खांसता है तो वो फैल सकता है। लक्षण क्या, कैरेक्टरिस्टिक, नाक बहना है, ठीक है, आंखों से पानी आना, बुखार आना, ये सारे इसके कैरेक्टर है। फिर इसमें भारत का जो इंद्रधनुष मिशन है उसमें भी शामिल किया गया है। इंद्रधनुष मिशन में कौन कौन सी बीमारियां शामिल है, किस किस का टीकाकरण किया जाता है, इसके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए, इस पर क्वेश्चन बन सकता है। तो इसे इंद्रधनुष मिशन में भी शामिल किया गया। ये हमने देख लिया वूफिंग कफ के बारे में। नेक्स्ट जो आर्टिकल है सूडान के बारे में, क्या चल रहा है हम नहीं देखेंगे। सूडान की लोकेशन हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है। सूडान कहाँ पर पड़ता है? अफ्रीका का एक देश है, ये रहा सूडान, ठीक है। यहाँ पर ऐसे एक ब्लैंक मैप ले लो, उसे आइडेंटिफाई करो कौन कौन सा देश है, तो वैसे क्या आपको आइडेंटिफाई करना ईजी हो जाएगा। ये मिस्र है तो आपको याद रह जाएगा, ये मिस्र है, ऊपर लीबिया आ जाएगा। तो इसके बारे में आपको थोड़ा थोड़ा ऐसे देखोगे तो पूरा अफ्रीका का मैप याद हो जाएगा। थोड़े थोड़े देशों को देखो तो इसका मैप हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। सूडान क्यों संघर्ष चल रहा है हम नहीं देखेंगे, अफ्रीका के देश से, ठीक है। और भी कहाँ का प्रॉब्लम चल रही है, लीबिया में प्रॉब्लम चल रही है, तो लीबिया का मैप को आइडेंटिफाई करो, यहाँ पर ये लीबिया, ठीक है। उसके बाद इथियोपिया में प्रॉब्लम चल रही है, इसको भी आइडेंटिफाई करो। उसको कांगो में भी प्रॉब्लम चल रही है, इसको भी आइडेंटिफाई करो, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो ये रहा लीबिया, ठीक है। उसके बाद में ये रहा कांगो, डीआरसी कांगो, ठीक है, ये रहा इथियोपिया, इन सब में प्रॉब्लम चल रही है। तो ये सारे न्यूज़ में, ये रहा सूडान, ये इजिप्ट है, ठीक है। सूडान की लोकेशन मैप, मतलब सूडान के नेबर कंट्री कौन कौन से, किससे बाउंड्री लगती है, इजिप्ट से, लीबिया से, चाड से, ठीक है, साउथ सूडान से लगती है, यही इरिट्रिया से लगती है। इथियोपिया की किस किससे लगती है, इरिट्रिया से, सूडान से, साउथ सूडान से, ठीक है। तो ये सारी आपको लोकेशन सोमालिया वगैरह से जो भी बाउंड्री लगती है उसके बारे में डेफिनेटली आपको पता होना चाहिए। फिर नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो माली से संबंधित है। माली में भी क्राइसिस वगैरह चल रही है, क्या चल रहा है हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। हम बात कर लेते हैं माली की लोकेशन के बारे में। माली कहाँ पर है, माली की लोकेशन आपको याद होनी चाहिए। ये रहा माली, ठीक है, वेस्ट अफ्रीका का देश है। किस किस देशों से बाउंड्री लगती है, माली की जो नेबरिंग कंट्री या बाउंड्री लगती है मॉरिटेनिया है, अल्जीरिया है, ये नाइजर है, ये बुर्किना फासो है, फिर ये सेनेगल है। इन सब से इसकी बाउंड्री लगती है, तो इसके बारे में ध्यान होना चाहिए आपको, ठीक है जी। ये पड़ता है जो माली है ना वो सेनेगल का पार्ट है। जब ऊपर है सहारन डेजर्ट है और इसके नीचे वाला जो रीजन है ना वहाँ पर अमेजोन रेन फॉरेस्ट है, मतलब यहाँ पर अच्छी खासी फॉरेस्ट है। ऊपर वाला ये जो पार्ट है यहाँ पर है डेजर्ट है। तो इसके बीच का जो रीजन होता है ना उसको कहा जाता है सेनेगल, सहारन सॉरी सहल रीजन कहा जाता है। इसके जो बीच का रीजन है उसे सहल कहा जाता है, यानी कि यहाँ पे फॉरेस्ट भी है, यहाँ पे डेजर्ट भी है, तो इसके बीच का ये रीजन है जिसे सहल कहा जाता है। उत्तर शुष्क सहारा है और नीचे आर्द्र वन है, इनके बीच का जो स्थान है उसे सहल कहा जाता है। सहल का जो माली है वो पार्ट है। तो थोड़ा बहुत इसके बारे में आइडिया होना चाहिए। यहाँ पर कोई इंपॉर्टेंट रिवर्स भी है, तो रिवर का नाम आपको पता है, नाइजर रिवर है, सेनेगल रिवर है। और यहाँ पर जो ऊंची चोटी है, सबसे हाईएस्ट ऊंची पीक है, उसका नाम है हम्बोरी टोडो। यहाँ पर ऊपर की चोटी, ऊंची चोटी, उसके बारे में थोड़ा बहुत आइडिया हो सकता है आपको और थोड़ा बहुत होना भी चाहिए। नेक्स्ट जो आर्टिकल है, सुप्रीम कोर्ट ने कहा है सोशल मीडिया का मिसयूज हो रहा है, उससे संबंधित है कि सोशल मीडिया की तरह से बहुत ज़्यादा मिसयूज करके जो आजकल पॉलिटिकल पार्टी है वो मिसयूज कर रही है, इसके बारे में ये एडिटोरियल में कवर हो जाएगा। अच्छा आर्टिकल, इसे कवर कर सकते हैं। नेक्स्ट जो है वो है वोल्केनिक वोर्टेक्स रिंग के बारे में, Indian express का एक आर्टिकल है। तो वोल्केनिक वोर्टेक्स रिंग के बारे में हमें पता होना चाहिए क्या चीज़ है और न्यूज़ में क्यों है। ये इस प्रकार की जो ज्वालामुखी होती है वो ऊपर इस प्रकार की रिंग बन जाती है। अब ये क्यों बनती है, क्या कारण है, उसके बारे में देख लेंगे। तो सबसे पहले वोल्केनिक वोर्टेक्स रिंग होता है क्या है। वोल्केनिक वोर्टेक्स रिंग के बारे में बात करें तो ऐसे स्थान होते हैं जहाँ से क्या वोल्केन का इरप्शन होता है। वोल्केनो यानी ज्वालामुखी, उसका इरप्शन हुआ, इरप्शन तो ऊपर की ऐसी ओर जाके, मतलब इसके साथ में जो भी लावा आएगा, लावा के साथ ऐस आएगी, ऊपर जाके इस प्रकार से बन जाएगी। इसे वोल्केनिक भंवर कहा जाता है, भंवर वल्ले, मतलब इस प्रकार से ऊपर जमा हो जाएगी, हिंदी में भंवर वल्ले भी कहा जाता है। तो ये कहाँ देखने को मिले? ये देखने को मिली अभी इटली में। इटली का एक ये लोकेशन है, मतलब इसका एक आइलैंड है जिसका नाम है सिसिली। यहाँ पर माउंट एंटना है, वहाँ पर ये देखने को मिली है। तो ज्वालामुखी के ऊपर छल्ले के रूप में दिखाई देते हैं। इसमें गैस होता है, इसमें जलवाष्प होता है और नीचे क्या होता है, नीचे ज्वालामुखी का क्रेटर होता है। यहाँ ज्वालामुखी इस प्रकार से ऊपर क्रेटर होगा और उसके ऊपर ऐसे छल्ले बन जाएंगे। तो ये छल्ले के माध्यम से तेजी से बनता है। ये कहाँ पर देखने को मिला? हमने देखा ये माउंट एटना में देखा मिला। माउंट एटना के बारे में बात करें तो माउंट एटना है विश्व का सबसे एक्टिव या सक्रिय ज्वालामुखी, सबसे ज़्यादा यहाँ पर एक्टिविटी ज्वालामुखी की देखने को मिलती है। वोल्केनिक इरप्शन यहाँ पे देखने को मिलता है। तो विश्व का सबसे ज़्यादा जो सक्रिय ज्वालामुखी को या एक्टिव वोल्केनिक इसे कहा जाता है माउंट एटना को। कहाँ पर ये? इटली के सिसिली जो आइलैंड है वहाँ पर ये लोकेटेड है, जो यहाँ पर नॉर्थ में लोकेटेड है, नॉर्थ ईस्ट में ये लोकेटेड है इटली के सिसिली आइलैंड में, ठीक है। यूरोप का सबसे बड़ा ज्वालामुखी यही है। यूरोप की बात करें तो वहाँ का सबसे बड़ा ज्वालामुखी है। और ये कहाँ पर है? ये भूमध्य सागर जो मेडिटेरेनियन सी है वहाँ पर लोकेटेड है। ये मेडिटेरेनियन सी है वहाँ पर लोकेटेड है। इसे मध्य महाद्वीपीय ज्वालामुखी बेल्ट है उसका पार्ट है। अलग अलग प्रकार के बेल्ट होते हैं। ओशियनिक बेल्ट उसमें एक है, अटलांटिक ओशियन बेल्ट, ठीक है, अटलांटिक ओशियन बेल्ट। फिर है मिड ओशियनिक वोल्केनिक बेल्ट, तो इनके बारे में थोड़ा बहुत आइडिया होना चाहिए। फिर circum Pacific belt, circum Pacific belt में सारे आ जाएंगे, जो पैसिफिक रीजन है ना वो सारा सरकम पैसिफिक बेल्ट में आ जाएगा। फिर अटलांटिक बेल्ट है, उसमें अटलांटिक रीजन आ जाएगा। ये जो मिड ओशियनिक बेल्ट है इसमें जो मेडिटेरियन सी वाले है वो सारे कवर हो जाएंगे। तो इसके बारे में थोड़ा बहुत आइडिया होना चाहिए। अब हम ये बात कर रहे हैं मिड ओशियनिक रेंज, यहाँ पर ज़्यादातर वोल्केनिक इरप्शन होता क्यों, यहाँ पर क्या ऐसी परिस्थिति है जिसके कारण यहाँ पर ज़्यादा देखने को मिलता है। यहाँ का रीज़न ये है कि ये देखो यहाँ पर अलग अलग प्लेट है, यूरेशियन प्लेट है, ये अफ्रीकन प्लेट है, ये है अर्बेनियन प्लेट है, और भी छोटी मोटी प्लेट है। ये आपस में क्या करी, अभिसरण कर रही है, यानी कि मिल रही है। इधर से यूरेशियन प्लेट वगैरह जा रही है, ये देखो इधर से यूरेशियन प्लेट जा रही है, और इधर है ये कौन सी ओशियनिक प्लेट है। तो ये जो कॉन्टिनेंटल जो क्रस्ट होती है, प्लेट होती है, ये ओशियन प्लेट से हमेशा हल्की होती है, मतलब ये ओशियनिक प्लेट भारी होती है और ये कॉन्टिनेंटल प्लेट होती है ये हल्की होती है। तो भारी प्लेट है वो नीचे दब जाएगी, ये देखो सबडक्ट हो रही है, सबडक्ट होना यानी नीचे दबना, और ये हल्की प्लेट है वो ऊपर आ जाएगी। अब ये नीचे दबेगी तो ये यहाँ पर गर्मी बहुत ज़्यादा है तो ये पिघल जाएगी, पिघलेगी तो इनका क्या होगा, ये ऊपर आ जाएगी, पिघलेगी तो यहाँ पर जहाँ से इनको जगह मिलेगी यहाँ से ऊपर आएगी, इवेपोरेट होगी ऊपर आएगी, ऊपर आके ये जैसे फूटेगी तो यहाँ पर क्या बन जाएगा, वॉल्केनिक माउंटेन बन जाएगी, मतलब ज्वालामुखी पर्वत बन जाएंगे। और यहाँ पे ज्वालामुखी पर्वत बनेंगे, साथ ही साथ में यहाँ पे अर्थक्वेक भी देखने को मिलेगा, और यहाँ पे ट्रेंच बनेगी। ये इसके आगे तो ये भी ये वाला जो पार्ट है ना, यहाँ तो बनेगी ट्रेंच, ये देख लो ये यहाँ पर ट्रेंच बन रही है, मतलब गर्त बन रहा है, खड्डा बन रहा है, और यहाँ पर बन रहे वोल्केनिक आर्क बन रहे या वोल्केनिक आइलैंड बन रहे, तो इस प्रकार से बनते हैं। और ये जो रीजन है, मतलब कौन सा रीजन, यूरोप का रीजन, मेडिटेरेनियन सी का रीजन, यहाँ पे बहुत ज़्यादा ये देखने को मिलती है, इसलिए यहाँ पर एक्टिव वोल्केनो देखने को मिलते हैं, अर्थक्वेक देखने को मिलती है। तो यूरेशियन प्लेट है, वो अफ्रीकन प्लेट और उन प्लेटों के नीचे अभिसरण सीमा, अभिसरण सीमा का मतलब होता है कन्वेंट, एक मिल रही है, एक आसपास में मिल रही है, आपस में मिलना उसे अभिसरण सीमा कहा जाता है। तो मिलती है इसलिए एक सबडक्शन जोन बन जाता है। सबडक्शन मतलब नीचे दबना, सबडक्ट यानी नीचे दबना, जिससे के कारण ज्वालामुखी का निर्माण होता है। सबडक्शन जोन यानी कोलिजन होना, नीचे दबना, ठीक है। उसके कारण दो प्लेटें नीचे सबडक्ट, ये देखो सबडक्ट जोन, पृथ्वी की दो प्लेटें होती है, एक प्लेट नीचे दब जाती है, एक ऊपर रह जाती है, जिसके कारण वोल्केनिक आर्क बनते हैं और डीप ट्रेंच बनती है। इस प्रकार की पूरी गतिविधियां चलती है। और यहाँ पर एक लाइन ऑफ चैन बनी हुई है, ठीक है। और भी कौन कौन सी यहाँ वेसुवियस है, स्ट्रोम्बोली है, इस प्रकार की और भी वोल्केनिक माउंटेन यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। तो इसके बारे में थोड़ा बहुत आइडिया आपको होना चाहिए। अलग अलग प्रकार के जो पैसिफिक बेल्ट है, ओशियनिक बेल्ट है, मीडियम ओशियनिक बेल्ट है, अंटार्कटिका बेल्ट है, इनके बारे में भी आइडिया होना चाहिए। नेक्स्ट the Hindu का एक आर्टिकल है, वो बात करता है रेफरेंडम से संबंधित। ये जो आर्टिकल है मेंस के पर्सपेक्टिव से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें बात की गई है 17वीं लोकसभा के बारे में। अभी जो 17वां लोकसभा पूरा हो चुका है, अभी 18वीं लोकसभा के लिए चुनाव हो रहे हैं। तो इसमें क्या क्या गतिविधियाँ हुई है, कितने चुनाव में हुई, कितने इसमें बैठकें हुई है, कितने बिल पास किए, इन सब के बारे में दे रखा है। तो देखो मेंस के पर्सपेक्टिव से ज़्यादा हो सकता है, थोड़ा बहुत देखेंगे, ज़्यादा डिटेल में देखेंगे। यहाँ पे लिख रखा है, एक बार आप पढ़ सकते हो, बाकी बता दें 17वीं लोकसभा में स्टार्ट कब हुआ था, जून 2019 में, एंड फरवरी 2024 में हुआ। कितने घंटा टोटल चला, 1300 घंटे ये चला है।
और इसमें 274 सत्र आयोजित हुए, 97% कार्य की गई है। 17वीं लोकसभा में कई आलोचना का सामना करना पड़ा, कई सारे बिल भी पास हुए, तो थोड़ा बहुत उनके बारे में देख लेते हैं। 17वीं लोकसभा में 179 बिल पारित हुए, ठीक है। और इनमें है ना 15% जो बिल है वो पास की गई है गृह मंत्रालय और वित्त मंत्रालय में, फिर कानून मंत्रालय, फिर हेल्थ मिनिस्ट्री, इनके द्वारा भी 9-9% बिल पारित किए गए। फेमस बिल कौन से थे? महिला आरक्षण बिल है, जम्मू कश्मीर का बिल है, जम्मू कश्मीर रिजर्वेशन जो है ना, जम्मू कश्मीर का वापस पुनर्गठित कर दिया गया था, वहाँ से 370 हटा दी गई थी, वो बिल भी फेमस था। फिर उसके बाद में CEC का मतलब इलेक्शन कमीशन की अपॉइंटमेंट कैसी होगी, वो बिल इंपॉर्टेंट था। श्रम संहिता मतलब कानून लॉ मतलब जो भी लेबर वगैरह होते हैं उनके लिए भी बिल लाई गई थी, वो बिल भी काफ़ी इंपॉर्टेंट था। पर डेटा संरक्षण से संबंधित बिल लाया गया था, वो इंपॉर्टेंट था। उसके बाद में कृषि कानून था, उसके लिए भी बिल लाई गई थी। IPC CRPC इनसे संबंधित भी बिल लाई गई थी। भारतीय साक्ष्य अधिनियम उनके लिए भी बिल लाया गया था। तो ये सारे जो बिल थे, कानून थे, ये इंपॉर्टेंट हो, इनकी वैल्यूज बहुत ज़्यादा थे। इसके अलावा यहाँ पर प्राइवेट मेंबर बिल है ना, निजी सदस्यों के बिल, वो 729 लाए गए थे। निजी सदस्यों के बिल क्या होते हैं? निजी सदस्य के बिल ऐसे होते हैं जो किसी मंत्री द्वारा, एक होते हैं मिनिस्टर, एक होते हैं नॉर्मल सांसद, तो सांसद के द्वारा जो बिल पारित किए जाते हैं उसे प्राइवेट मेंबर बिल कहा जाता है। और पब्लिक बिल जो कि मंत्री द्वारा पारित किए जाते हैं। पब्लिक बिल होते हैं वो पास हो जाते हैं, प्राइवेट बिल पास होने की संभावना कम है। पब्लिक बिल अगर पास नहीं हो रहा है इसका मतलब है वहाँ पर उनके पास में मेजोरिटी नहीं है, सरकार कभी भी गिर सकती है। ये अगर पास ना हुई तो कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। इसमें सरकार के आइडियाज होते हैं, ये प्राइवेट मेंबर के आइडियाज होते हैं, ये सत्ता पक्ष के भी हो सकते हैं और भी इंडिपेंडेंट पार्टी के भी हो सकते हैं। तो ये थोड़ा बहुत इनमें डिफरेंस है, इसके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए। उसके बाद में निजी संख्या इतने बिल लाई गई थी, मंत्रियों ने कामकाज की वो इनकी संख्या दे रखी है। तो ये सारे डिटेल में थोड़ा बहुत डेटा दे रखा है, थोड़ा बहुत आइडिया होना चाहिए, ज़्यादा देखने की आपको जरूरत है नहीं। फिर इसमें कुछ क्वेश्चन भी पूछे गए थे। अब क्वेश्चन अलग अलग टाइप के होते हैं, जैसे स्टार्ड क्वेश्चन होते हैं, अनस्टार्ड क्वेश्चन होते हैं, शॉर्ट नोट क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। अब स्टार्ड क्वेश्चन कैसे होते हैं? जो कि लिखित मौखिक रूप से पूछे जाते हैं, और मौखिक रूप से अगर पूछे जाएंगे तो इसके प्रत्युत्तर में भी पूछे जाएंगे। अगर कोई है ओरली क्वेश्चन पूछ रहा है, ठीक है, तो उसके उत्तर में आपको वापस जवाब भी देना पड़ेगा। और सप्लीमेंट्री क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं। और अनस्टार्ड क्वेश्चन होते हैं वो लिखित में पूछे जाते हैं, लिखित में पूछे जाते हैं इसलिए इसके लिए सप्लीमेंट्री क्वेश्चन नहीं पूछे जाते। सप्लीमेंट्री मतलब आपने मतलब कोई भी विपक्ष का MP है उसने क्वेश्चन पूछा लिखित में, तो वापस उसके लिए रेस्पॉन्सिबल नहीं है कोई मंत्री उसका जवाब दे। तो शॉर्ट नोटिस क्वेश्चन होते हैं वो पब्लिक मैटर होते हैं, उसके लिए शॉर्ट नोटिस में ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये क्वेश्चन के कुछ अलग अलग टाइप होते हैं, तो इनके बारे में थोड़ा बहुत आइडिया होना चाहिए। उसके बाद में संसद नई बिल्डिंग बनाई गई है, ये बिल्डिंग है 2023 में स्थापित की गई थी, नया परिसर था, पहले के राउंड शेप में थी, अभी कैसी है, अभी त्रिकोण की आकृति में इस प्रकार से बना रहा है, इस प्रकार से इसे बनाया गया था बिल्डिंग में। तो इस बिल्डिंग में सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के द्वारा बनाया गया था, कितना खर्चा है इस पर काफ़ी कॉन्ट्रोवर्सी भी हुई थी, तो थोड़ा बहुत उनके बारे में भी आइडिया होना चाहिए, कितने अनस्टार्ड कितने स्टार्ड क्वेश्चन पूछे गए हैं। कुछ क्रिटिसिज्म भी रहा था कि यहाँ पर बैठकें बहुत कम हुई थी, कामकाजी मुद्दे रहे थे, तो बैठक जो हुई थी वो पिछली लोकसभा की तुलना में काफ़ी ज़्यादा कम हुई थी, तो वो भी थोड़ा बहुत न्यूज़ में रहा था और कंट्रोवर्सी भी रही थी।
पहली बार है वो डेप्यूटी जो स्पीकर होते हैं उनका चुनाव भी नहीं होता। हर बार हमारे संविधान के आर्टिकल 93 उसमें लिखा गया है कि लोकसभा में जब भी संसद बैठेगी तो उसमें उपसभा यानी डेप्यूटी स्पीकर की स्थापना, मतलब उसकी ड्यूटी ज्वाइन करवाना जरूरी है, मतलब इनका चुनाव किया जाना जरूरी है। बट पहली बार ऐसा हुआ कि डिप्टी मतलब स्पीकर तो थे पर डेप्यूटी स्पीकर है उनका चुनाव ही नहीं किया गया था। इसके लिए कुछ प्रावधान होता है कि विपक्ष का जो भी होगा ना, विपक्ष में जो पार्टी होगी सबसे बड़ी, उस पार्टी का जो सदस्य होगा उसको बनाया जाएगा। बट इस बार है ना कोई थी नहीं इतनी बड़ी पार्टी, उसके लिए फिक्स मेंबर होने चाहिए, इतने मेंबर थे ही नहीं तो उनको बनाया नहीं गया था। इसलिए जो डिप्टी स्पीकर है उनका चुनाव पहली बार नहीं हुआ था। इस प्रकार भी देखने को मिल रहा है। और भी कई फेमस बिल थे उन पर विरोध भी हुआ था, टाइम बहुत कम लगा है, कुछ भी ऐसे बिल थे उन पर समय बहुत कम लगा है, बहुत कम समय में उसे पारित कर लिया गया है। और ज़्यादातर वित्त विधेयक पारित किए गए थे, उन्हें बिना किसी सूचना के पारित किया गया है। बजट पे चर्चा बहुत कम हुई है इस बार, बाकी जो होते थे उनसे कम ज़्यादा बहुत कम समय में बजट पारित किया गया था। तो कई सारी समस्या देखने को मिली है। प्रमुख सुरक्षा का उल्लंघन भी देखने को मिला था, दो व्यक्ति वो घुस गए थे पार्लियामेंट के अंदर, तो ये बहुत बड़ा मुद्दा देखने को मिला था। साथ ही साथ ये भी नोटिस किया कि अपराधीकरण बढ़ गई। अपराधीकरण मतलब कि जो पार्लियामेंट में मेंबर बैठते हैं ना, उसमें इस बार देखा गया कि 43% जो है उनके खिलाफ आपराधिक मामले लंबित है। तो ये भी देखने को मिला है कि राजनीति में अपराधीकरण बढ़ गया है, ये इस बार देखा गया है। साथ ही साथ में लोकसभा का जो कामकाज है उसमें भी गिरावट देखने को मिली है। गिरावट कैसे देखने को मिली है? यहाँ पर एक तो बहुत कम विचार विमर्श हुआ है। संसद के जो सत्र हुए थे, सत्र आयोजित कम हुए थे, सत्र समय से पहले लंबित कर दिए थे या खंडित कर दिए गए थे, समय से पहले इसे खत्म कर दिया गया था। जवाबदेही की कमी देखने को मिली है क्योंकि पूरी तरह से जवाबदेही नहीं थी, बैठकें नहीं हुई थी, कोई विधेयक पे चर्चा ही नहीं होगी, कोई विधेयक पे चर्चा नहीं होगी तो विधेयक अच्छा है या नहीं है वो कैसे पता चलेगा। और साथ ही साथ में कमजोर प्रतिनिधित्व देखने को मिला है, कमजोर विचार विमर्श नहीं हुआ है, सहभागिता बहुत कम देखने को मिली है, जांच वगैरह नहीं हुई, विश्लेषण नहीं हुआ है, तो पता नहीं चला है। समाधान क्या हो सकते हैं? संसद की छवि को बेहतर करना होगा, छवि को, साथ ही साथ में सदस्यों को गुणवत्ता में सुधार करना होगा। संविधान की एक समिति गठन करने की आवश्यकता है जो इन सारे मुद्दों को चर्चा करे, उसके लिए काम करे। तो ये सारे समाधान किए जा सकते हैं। ये मैन से संबंधित है, ये क्वेश्चन भी है, इसे भी आप देख सकते हो। तो ये पूरा आर्टिकल था पार्लियामेंट की नई जो पार्लियामेंट बनने वाली नई लोकसभा बननी उसके बारे में था। नेक्स्ट जो आर्टिकल है, जयशंकर जी ने एक स्पीच दी, एक इंटरव्यू दिया, उससे संबंधित है तो नहीं देखेंगे। उसके बाद में आर्टिकल है केन्या के बारे में। तो केन्या में फ्लड आई है तो हमारे लिए केन्या की लोकेशन इंपॉर्टेंट हो जाती है। केन्या कहाँ पर? ये भी अफ्रीका का देश है। इक्वेटर यहाँ से होकर गुजरती है। यहाँ पर विक्टोरिया लेक है, वो केन्या से उसकी बाउंड्री लगती है। कौन कौन से देश है? तंजानिया है, ऊपर साउथ सूडान है, युगांडा है, इथियोपिया है, सोमालिया है, इनसे इसकी बाउंड्री लगती है। यहाँ पर ये देखो इंडियन ओशियन से बाउंड्री लगती है, नैरोबी इसकी कैपिटल है। तो ये थोड़ा बहुत केन्या के बारे में आपको आइडिया होना चाहिए, मैप के पर्सपेक्टिव से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होना चाहिए हो जाता है।
नेक्स्ट जो है वो है अरुणा साईराम के बारे में। अरुणा साईराम क्यों न्यूज़ में, इनको फ्रांस का हाईएस्ट जो सिविलियन अवार्ड है वो दिया गया है, जिसे Knight of the Legion Honour award भी कहा जाता है, जो कि शशि थरूर जी को भी दिया गया था। तो Knight of the Legion award के बारे में ज़्यादा याद हो ना हो, अरुणा साईराम जी के बारे में पर्सन न्यूज़ से संबंधित है, आपको याद होना चाहिए। Knight of the Legion Honour award के बारे में बात करें, इसकी स्थापना 1802 में की गई थी, नेपोलियन बोनापार्ट के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। और इस अवार्ड को Knight of the Legion Honour award के नाम से भी जाना जाता है। अन्य नाम की बात करें और किस किस को दिया गया भारत में, शशि थरूर जी को भी दिया गया, ये फ्रांसीसी को भी दिया जाता है, फ्रांस के बाहर भी जो लोग होते हैं अच्छा काम करते हैं उनको भी दिया जाता है। इसे ऑनर ऑफ the Patrick यानी सम्मान और पितृभूमि के रूप में भी दिया जाता है। तो ये थोड़ा बहुत इसके बारे में था, honour of the Legion of Honour award के बारे में था, इससे संबंधित था। नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है वो डाउन टू अर्थ का है, और ये जो बात करता है, ये बात करता है यूएन परमानेंट फॉर्म है उनसे संबंधित है, कुछ इश्यू है उसके बारे में बात करता है। न्यूज़ हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, हम बात कर लेते हैं UN permanent forum on indigenous issue, इसके बारे में बात कर लेते हैं। स्वदेशी मुद्दों पर संयुक्त राष्ट्र स्थायी मंच, ये जो मंच है ना, ये संयुक्त राष्ट्र का एक मंच है जो कि स्थायी मुद्दों पर, स्वदेशी जो स्थायी मुद्दे हैं उनके बारे में बात कर लेता है। इसकी स्थापना 2000 में इसकी स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर कहाँ है? इसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क USA में है। उत्पत्ति कब हुई थी? 1993 में हुई थी। कुछ मुद्दे देखे गए थे उसके लिए इसकी स्थापना हुई थी। कार्य क्या करता है? ये एक एडवाइजरी बॉडी, सलाहकार निकाय के रूप में कार्य करता है। किसको सलाह देता है? इकोसोस को, सामाजिक और आर्थिक परिषदन, सोशल एंड इकोनॉमिकल काउंसिल, उसको रिपोर्ट करता है, उसको सलाह देने की काम करता है। अधिदेश क्या क्या है? सामाजिक है, आर्थिक है, संस्कृति, पर्यावरण, इन सब मुद्दों पर ये जो मानवाधिकार होते हैं उन संबंधित मुद्दों को निपटना उनके लिए काम करता है। ये सदस्य कितने हैं? 16 सदस्य होते हैं। कार्यकाल कितना होता है? 3 साल का कार्यकाल होता है, रीअपॉइंटमेंट हो सकती है। बैठक कब हुई थी? पहली बैठक 2000 से हुई थी, 2002 से। उसके बाद में हर साल इसकी बैठक होती है। स्वदेशी मुद्दों पर बात करते हैं, इसके लिए और भी संस्था बनी हुई है। तो ये पूरा स्वदेशी आर्टिकल संबंधित था। इस बार जो इनकी रिपोर्ट है 23वां सत्र आयोजित हुआ, उसमें कुछ रिपोर्ट दी गई है। इसकी थीम थी, थीम आपको याद रखने की जरूरत नहीं, बहुत ज़्यादा रिपोर्टें आती, इतना याद रहेगा नहीं। स्वदेशी मुद्दों पर बात की गई है, धीमी मान्यता, ये सब बातें की गई है। तो ये हम इनके बारे में नहीं देखेंगे, हमने स्वदेशी काउंसिल के बारे में देख लिया है। उसके बाद में जो हमारा आर्टिकल है वो PVGT के बारे में, ट्राइबल्स ग्रुप के बारे में, ये प्रीलिम और मेंस के पर्सपेक्टिव से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो सबसे पहले देहबार कमीशन बना था। ये देहबार कमीशन क्यों बना था? देहबार कमीशन बनाया था 1961 में, इसने बात कर ली थी शेड्यूल्ड ट्राइब एरियाज के बारे में बात की गई थी। तो ढेबर कमीशन जो कि 1961 में बना था, इसने अनुसूचित जनजाति जो एरिया है उसके प्रशासन को मजबूत करने के लिए अलग अलग तरीके सुझाए गए थे। इसमें 705 जो अनुसूचित जाति घोषित करने की बात की गई थी। अभी भारत में कितनी अनुसूचित जाति है? 705 अनुसूचित जनजाति है, यानी कि ST है ना, ऐसी जनजाति कितनी है? 705 है। और ये जो भारत का पूरा एरिया है उसका 8.6% एरिया इनके द्वारा कवर किया जाता है। टोटल 26 राज्यों में इनका वर्चस्व ये फैले हुए हैं।
26 राज्य और 6 केंद्र शासित प्रदेशों में ये फैले हुए हैं। भारत का 11% जो लैंड है उन इनके द्वारा कवर किया जाता है। कौन कौन से राज्य ज़्यादातर हैं? आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, उड़ीसा, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, हिमाचल प्रदेश, यहाँ पर ये ज़्यादातर देखे जाते हैं। केरल में भी है जिनका अभी अनुमोदन किया गया। एक जासा समिति बनी थी 2013 में, वो इनके जो शेड्यूल ट्राइब्स होते हैं उनके वर्चस्व को मजबूत करने के लिए, उनके लिए काम करने के लिए ये समिति बनाई गई थी, जाक्सा समिति, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर जो अरुणाचल प्रदेश है, इन राज्यों में ज़्यादा देखे जाते हैं। एक दो हमारी अनुसूची है उसमें भी कुछ वर्णन किया गया। अनुसूची फिफ्थ यानी फिफ्थ शेड्यूल और सिक्स्थ शेड्यूल, इसमें शेड्यूल ट्राइब के बारे में वर्णन किया गया। फिर शेड्यूल जो फिफ्थ है वो किसके बारे में बात करता है? इसमें 10 राज्य शामिल है। अनुसूची जो 5 है उसमें 10 राज्य शामिल है और जो अनुसूची 6 है उसमें 4 राज्य शामिल है। ये बात कर लेता है, ये बात करता है शेड्यूल एरियाज के बारे में, ठीक है। और ये ट्राइबल एरिया के बारे में बात करता है। शेड्यूल 6 है, अनुसूची 6 है, वो ट्राइबल एरिया यानी जनजाति एरिया के बारे में बात करता है और ये जो है अनुसूचित एरिया के बारे में बात करता है। तो ये दोनों में फर्क है, अनुसूचित एरिया, ये ट्राइबल एरिया। इसमें कौन कौन से राज्य हैं? गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और उड़ीसा और आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और हिमाचल प्रदेश, ये 10 राज्य है। और इसमें कौन कौन से? असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, ये 4 राज्य है, ठीक है। इसमें ट्राइबल होते हैं उनके लिए एडवाइजरी काउंसिल होती है, ये पावरफुल नहीं होते, इसमें काफ़ी पावरफुल होती है, ये काफ़ी ऑटोनोमस होती है, ऑटोनोमसली काम करती है। पंचायत यहाँ पर एक्सटेंशन है, पंचायत का एक्सटेंशन है वो यहाँ पर भी है, पर इस पर गवर्नर ज़्यादा रूल करता है। तो ये 5 और 6 शेड्यूल के बारे में। उसके बाद में कहाँ पर ज़्यादा ये राज्य वाइज है, कौन सी राज्य में ज़्यादा देखने को मिलते हैं, तो मध्य प्रदेश में ज़्यादा इनका एरिया देखने को मिलता है। सबसे ज़्यादा प्रजाति किसकी है शेड्यूल ट्राइब में? तो भीलों की संख्या, सेकंड नंबर पर गोंड है, तो इनके बारे में थोड़ा बहुत आइडिया होना चाहिए। पॉपुलेशन वाइज स्टेट है कि कब कौन से राज्य में ज़्यादा देखने को मिलता है। फिर स्टेट है जहाँ पर हाईएस्ट परसेंटेज, तो लक्षद्वीप में परसेंटेज ज़्यादा देखने को मिलती है, फिर नागालैंड, मिजोरम वगैरह इनमें भी देखने को मिलता है। फिर ट्राइबल इकोनॉमी क्या है, इकोनॉमी शिकार करते हैं, संग्रहण करते हैं, आश्रित करते हैं। आसीन खेती मतलब एक जगह से दूसरी जगह जाके खेती करते हैं, वैसे ही पशुपालन ये सब करने का काम होता है। चैलेंज क्या है, संसाधन है, उनको रोक लगा दी गई है, एजुकेशन की कमी है, स्वास्थ्य संबंधी चैलेंज है, लैंगिक मुद्दे सब देखने को मिलते हैं, तो चैलेंज भी काफ़ी ज़्यादा है इनके लिए। फिर इनके लिए नेशनल कमीशन बनाया गया था फॉर शेड्यूल ट्राइब, ये कब बनाया गया था? इसे 2004 में बनाया गया था। क्या हुआ था पहले शेड्यूल ट्राइब मतलब जो ये काउंसिल था ना, schedule national commission for schedule tribe यानी राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग, इसकी स्थापना कैसे हुई थी? इससे पहले क्या हुआ था, एससी और एसटी इन दोनों के लिए एक ही कमीशन था, पहले इन दोनों के लिए एक ही था। फिर बाद में एक संविधान संशोधन अधिनियम लाया गया था, ये था 98 89 79वां संविधान संशोधन अधिनियम लाया गया था, 89वां, ठीक है, 89वां कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट लाया गया था 2003 में। इसके द्वारा जो 338वां मतलब आर्टिकल है उसमें संशोधन किया गया और एक नया आर्टिकल जोड़ा गया। ये जो आर्टिकल था 338A, इसमें जो है ना राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग की बात की गई। पहले एक ही था एससी और एसटी के लिए, बाद में 89 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट लाया गया। ये कब लाया गया था? 2003 में। इसमें संशोधन किया गया, एक नया आर्टिकल जोड़ा गया। कौन सा? 338A नया आर्टिकल जोड़ा गया। उसके बाद में राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग की स्थापना की गई थी। इसकी सिफारिश किसने की गई थी? इसके लिए एक आयोग बनाया गया था। ये एक संवैधानिक निकाय यानी कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। संविधान के आर्टिकल 338A में वर्णन है, इसका मतलब संवैधानिक निकाय है। कार्य क्या करता है? कार्य तो देखो अनुसूचित जनजाति है, उनके खिलाफ अगर शोषण हो रहा है तो उनके लिए कार्य करता है। कौन सी मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है? सामाजिक और न्याय मंत्रालय उनके अंतर्गत आता है, सोशल जस्टिस मिनिस्ट्री उसके अंतर्गत आता है। तो ये थोड़ा बहुत आइडिया इसके बारे में होना चाहिए। उद्देश्य सामाजिक, शैक्षणिक, आर्थिक है, वो शेड्यूल्ड ट्राइब है उनके लिए सारा काम करता है। संरचना, एक अध्यक्ष होता है, एक उपाध्यक्ष होता है, 3 और भी मेंबर होते हैं। इनके किसकी स्थापना किसके द्वारा की, अपॉइंट किनके द्वारा किया जाता है? अपॉइंट राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। मेंबर जिनका कार्यकाल कितना होता है? कार्यकाल 3 वर्ष का होता है, ठीक है। और एक महिला भी होनी अनिवार्य है। तो एक अध्यक्ष होता है, एक उपाध्यक्ष होता है, 3 अन्य मेंबर होता है। अपॉइंटमेंट राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है, एक महिला भी होनी जरूरी है, 3 वर्ष इनका कार्यकाल होता है और रीअपॉइंटमेंट नहीं हो सकता है। एक बार अगर बन गई तो इनकी पुनः अपॉइंटमेंट नहीं हो सकता है। एक बार बनो 3 साल के लिए, उसके बाद फिर 3 साल के लिए बनो, उसके बाद नहीं बन सकता। मैक्सिमम 2 कार्यकाल बन सकता है, मैक्सिमम 2 कार्यकाल के लिए। एक कार्यकाल 3 साल का, दूसरा कार्यकाल 3 साल का, उसके बाद आप वापस नहीं बन सकते हो। तो ये थोड़ा बहुत इनके बारे में था। फिर प्रिमिटिव ट्राइबल ग्रुप के बारे में, primitive vulnerable tribal group PVGT के बारे में। अब PVGT क्या होता है? विशेष रूप से ज़्यादा जो कमजोर होते हैं उनके लिए होता है PVGT। अब ये जो है ना, ये एक आयोग बनाया गया था। कौन सा आयोग था? ढेबर आयोग बनाया गया था 1973 में, 1973 में ढेबर कमीशन बनाया गया था। इन्होंने बात करी थी आदिम जनजाति ग्रुप की, प्रिमिटिव ट्राइबल ग्रुप की बात करी, PGT की बात करी थी। बाद में इसे चेंज करके प्रिमिटिव ट्राइबल ग्रुप PVGT कर दिया गया था। पहले प्रिमिटिव ट्राइबल ग्रुप था, बाद में PVGT कर दिया था। तो अभी कितने भारत में? अभी 52 है वो PVGT group घोषित किए गए हैं। और टोटल कितने? टोटल 503 705 अनुसूचित जनजाति है, उनमें से जो 52 है उनको PVGT घोषित कर दिया गया है। ठीक है जी, ये बात थोड़ा होता है। पहले कितने थे? 52 थे, 23 और जोड़े, अभी कितने हो गए? 75 टोटल हो चुके हैं, 75 टोटल हो चुके हैं। और ज़्यादातर कहाँ देखने को मिलते हैं? ज़्यादातर उड़ीसा में। उड़ीसा में 13 जो PVGT group है, इनके बारे में आइडिया होना चाहिए। जनसंख्या कितनी है? जनसंख्या 8 राज्यों में और केंद्र शासित प्रदेशों में देखने को मिलती है, जहाँ पर इनका विस्तार है। तो PVGT group के बारे में थोड़ा आइडिया होना चाहिए। अब इनके लिए संविधान में क्या प्रावधान किया गया? तो इनकी सुरक्षा के लिए संविधान में अलग अलग प्रावधान किए गए, जैसे अनुच्छेद 244, ठीक है, 244 में बात की गई है कि इनके लिए क्या होगा, इनके लिए अलग से एरिया होगा, उनको अनुसूचित जनजाति एरिया के नाम से जाना जाएगा। फिर आर्टिकल 342 में कहा गया है राष्ट्रपति होगा वो सार्वजनिक अधिसूचना मतलब इन्फॉर्मेशन जारी करेगा ठीक है, एक नोटिफिकेशन जारी करेगा, उसके माध्यम से किसी भी ट्राइबल ग्रुप है उसे ट्राइबल ग्रुप घोषित किया जा सकता है। मतलब वो ट्राइबल ग्रुप के अंदर से भी ट्राइबल ग्रुप हो सकता है या किसी बाहर की कोई जनजाति है या कोई जाति है उसको भी ट्राइबल ग्रुप है वो राष्ट्रपति द्वारा घोषित किया जा सकता है। ऐसा संविधान में प्रावधान किया गया है। तो ये अलग अलग आर्टिकल में दिया गया है। अनुच्छेद 5, 15, 4, आर्टिकल 15(4) में बात की गई है कि इनके लिए आरक्षण होना चाहिए। जो 16(4) में भी आरक्षण की बात की गई है, 46 में बात की गई है DPSP की बात की गई कि इनकी हितों का संरक्षण होना चाहिए। 164 में बात की गई है कि जो जनजातीय एरिया होते हैं उनके लिए अलग से जनजातीय कल्याण मंत्रालय भी होना जरूरी है। फिर 275 में बात की गई है इनके लिए कल्याण के लिए राज्य है वो सहायता प्रदान करेगा। फिर 330 में इनके लिए बात की गई, 332 है, 338 है, इनमें भी इनके लिए अलग अलग प्रावधान किए गए हैं। तो इसके बारे में थोड़ा बहुत आइडिया होना चाहिए। नेक्स्ट जो आर्टिकल है मोइस्ट से समझते हैं, ये जो माओइस्ट होते हैं ना इनकी अभी मारा गया तो इनके बारे में ना मेंस के लिए है, एडिटोरियल में कवर हो जाएगा, हम इसमें अभी नहीं देखेंगे। उसके बाद में जो डिसेबल पर्सन होते हैं ना उनके राइट के बारे में, उनके साथ किस प्रकार से होता है, काफ़ी अच्छा एडिटोरियल है जो कि एडिटोरियल में कवर हो जाएगा, अब हम वहाँ जरूर देखेंगे। उसके बाद में ये जो है हीट आइलैंड के बारे में बात करता है। हीट आइलैंड क्या होता है, शहरों में आप जाओगे ना तो वहाँ पे क्या कंक्रीट वाली बिल्डिंग होती है, ठीक है। अब ये कंक्रीट वाली बिल्डिंग होती है ना उनका एल्बिडो कम होता है। एल्बिडो मतलब क्या होता है, कहने का मतलब होता है यहाँ पर जो सूर्य की किरणें आ जाएगी, ठीक है, धूप आ जाएगी, बट ये जो धूप है ना वापस नहीं जाएगी। ये ज़्यादातर जो धूप होती है, ज़्यादातर जो ठीक है धूप होती है उसको क्या करता है, एब्जॉर्ब कर लेता है, ठीक है, ग्रहण कर लेता है, वापस कम भेजता है। वापस कम भेजने से क्या होता है, धूप इसमें संग्रहित हो जाती है और रात को फिर ये बाहर आ जाएगी तो गर्मी ज़्यादा होगी। तो शहरों में गाँवों की तुलना में गर्मी ज़्यादा होती है। और क्यों होती, क्योंकि सारी कंक्रीट है, पहली बात है, कंक्रीट होगा तो ऑब्जर्व ज़्यादा होगा तो गर्मी ज़्यादा होगी। दूसरी बात है यहाँ पर वेंटिलेशन की व्यवस्था नहीं, क्योंकि बड़ी बड़ी बिल्डिंग है तो हवा की आवाजाही की व्यवस्था नहीं होगी। तीसरा बात है यहाँ पर जो पेड़ पौधे वो कम होंगे। पेड़ पौधे कम होने से क्या होगा, पेड़ पौधे को कम होने से यहाँ पर हवा की प्रॉपर व्यवस्था नहीं होगा। यहाँ पर ग्राउंड पे ग्रास वगैरह कम है, क्योंकि ग्रास है ना उसका एलिवेट अच्छा होता है, तो जितनी सूर्य की किरणें आती हैं उसमें थोड़ी अवशोष करती है, बाकी वापस भेज देती है। अब ये यहाँ पे ग्रास भी कम देखने को मिलती है। तो इन सब कारण की वजह से शहरों में गर्मी ज़्यादा देखने को मिलती है। और पानी भी यहाँ पर अर्बन में पानी नीचे ग्राउंड वाटर कम जाएगा, इसलिए पानी की भी समस्या देखने को मिलेगी। इवेपोरेशन कम होगा तो भी हीट ज़्यादा होगी। तो ये सारी समस्या देखने को मिलती है, इसलिए शहरों में गाँवों की तुलना में गर्मी ज़्यादा होती है। ये देखो पानीपत, ये रोहतक, भिवंडी, जिंद, दिल्ली, ये आसपास का एरिया, यहाँ पर टेम्परेचर 35 प्लस है। और ये गाँवों का एरिया, यहाँ पर देखो टेम्परेचर, तो ये फर्क है, गाँवों के एरिया में टेम्परेचर कम है, शहरों में ज़्यादा है। इसके रीज़न भी हमने बात कर ली कि रीज़न क्या होते हैं, क्यों वहाँ पर ज़्यादा होती है। तो इसे अर्बन हीट आइलैंड भी कहा जाता है कि वहाँ पर गर्मी ज़्यादा देखने को मिलती है। फिर भारत और उज्बेकिस्तान के बीच में डस्ट तिलक नामक एक्सरसाइज हुई है, इसके बारे में तो उज्बेकिस्तान की लोकेशन आपको पता होनी चाहिए। उज्बेकिस्तान ये अरल सी है, ये कजाकिस्तान ताशकंद इसकी कैपिटल है, ये किर्गिस्तान है, ताजिकिस्तान है, अफगानिस्तान है, तुर्कमेनिस्तान है। तो लोकेशन पता होनी चाहिए, नेबरिंग कंट्री के बारे में पता होना चाहिए, किसकी कौन सी टच है, कैपिटल के बारे में आइडिया होना चाहिए, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। डस्ट तिलक एक्सरसाइज के बारे में कल ही डिस्कस कर चुके हैं। भारत और उज्बेकिस्तान के बाद में बीच में ये एक्सरसाइज होती है, 2019 में पहली बार हुई थी।
आतंकवाद को निपटने के लिए एक्सरसाइज कंडक्ट की जाती है। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो एक वैक्सीन से संबंधित। ये वैक्सीन के बारे में हम कल ऑलरेडी देख चुके थे। वैक्सीन का नाम है MAN5CV vaccine. MAN5CV vaccine news में क्यों है? न्यूज़ में इसलिए कि नाइजीरिया में इसे पहली बार यूज किया गया, WHO ने इसको परमिट दे दिया गया। ये जो वैक्सीन है MAN5CV vaccine, ये किसके खिलाफ काम करती है? ये मेनिकोकस बैक्टीरिया है, उसके 5 वेरिएंट होते हैं, उनको निपटने के लिए, उनके खिलाफ सुरक्षा देने के लिए इसी काम आती है। और हम इसके बारे में बात कर लेते हैं। ये जो मैग्नेटाइट्स बीमारी है, ठीक है, इस बीमारी की ये नाम मैग्नेटाइट्स यानी कि मस्तिष्क से संबंधित जुड़ी हुई बीमारी है। इसमें क्या होता है, जो मस्तिष्क यानी माइंड होता है, माइंड साथ ही साथ में आपकी रीढ़ की हड्डी है, उन दोनों में जो झिल्लियाँ होती है उसमें सूजन आ जाती है, इनमें दिक्कत देखने को मिलती है, ठीक है। इसमें कैंसर है, कवक, ये सारी बीमारियाँ देखने को मिलती है। संचरण कैसे होता है? खांसने छींकने से होता है। लक्षण क्या क्या होता है? दर्द होता है, अकड़न आती है, बुखार आता है, सिर दर्द होता है, ये सारे इसमें लक्षण देखने को मिलते हैं। दौरा होता है, कोमा में चले जाता है इंसान। उपचार क्या है? चिकित्सा आपात स्थिति में जाना चाहिए, आपातकालीन जैसे टीके भी अब तो बन गए हैं, तो ये सारे इसके लिए उपचार देखने को मिल जाते हैं। तो ये वैक्सीन के बारे में हम देख चुके हैं। नेक्स्ट, ये सुप्रीम कोर्ट का एक ऑर्डर है जो ईवीएम से संबंधित है, ये एडिटोरियल में ऑलरेडी हम कवर कर चुके हैं। तो आज की डिस्कशन में इतना ही था। Thank you very much for discuss.